Hello guys, तो जैसा कि आप सबको पता होगा कि हमारे इंडिया की फर्स्ट k-pop आइडल श्रेया लंका को इंडिया में सबसे फर्स्ट बार कंसर्ट करने का मौका मिला, वो भी इंडिया के ही उड़ीसा टाउन में, जहां की 30 जनवरी से उड़ीसा हॉकी मैच 2023 का वर्ल्ड कप मैच शुरू होने जा रहा है। उसी की ओपनिंग सेरेमनी में यानी कि कल यानी कि 11 जनवरी को 6 पीएम से स्टार्ट की गई थी। इसी सेरेमनी में श्रेया को परफॉर्म करने का मौका मिला। साथ ही श्रीलंका के अलावे बहुत सारे बॉलीवुड सुपरस्टार भी इसमें शामिल थे, जैसे कि रणवीर सिंह, प्रीतम, नीति मोहन, दिशा पाटनी और ब्लैक स्वान ग्रुप की सभी मेंबर भी। हालांकि खुशी की बात यह है कि श्रेया को भी अपने ही टाउन में कंसर्ट करने का मौका मिला, जो कि हम सब के लिए एक बहुत ही गर्व की बात है। एंड दूसरी न्यूज़ ये है कि BTS का इंडिया में जो सिनेमाज कंसर्ट होने जा रहा है उसका टिकट की प्राइस अभी रिवील नहीं की गई है, जिस कारण आर्मी काफ़ी परेशान है। लेकिन परेशान होने की कोई बात नहीं, आपको याद होगा इससे पहले भी BTS का सिनेमाज कंसर्ट हुआ था, उसमें देखा गया था कि टिकट का प्राइस टाउन के हिसाब से था और 2 से 3 हज़ार से इसकी प्राइस स्टार्टिंग हुई थी। साथ ही बड़े-बड़े टाउन जैसे दिल्ली, मुंबई जैसे टाउन में 5000 रुपये तक की बुकिंग चली गई थी। सो इस बार थोड़ा प्राइस ऊपर या नीचे हो सकता है। एंड तीसरी न्यूज़ ये है कि फिर से दो Pakistani girls की वजह से BTS को हेट मिलने स्टार्ट हो गई है, क्योंकि एक न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है कि पाकिस्तान की दो गर्ल्स BTS से मिलने के लिए घर से भाग गई थी, यहाँ तक कि लाहौर से कराची तक भी पहुँच गई थी, लेकिन पुलिस की मदद से इन दोनों के माता-पिता ने ढूंढ निकाले। इनको ये भी पता नहीं कि कोरिया जाना इतना आसान नहीं है, इतना इजी होता है तो अगर कोरिया जाना तो सभी आर्मी अभी तक पता नहीं कितनी बार BTS से मिलने जा चुके होते। तो हम सब यही कहना चाहेंगे कि BTS से प्यार करते हैं तो वो ऐसा कोई भी काम ना करें जिससे कि हमारे माता-पिता के साथ-साथ BTS को भी बदनामी हो। तो इसी तरह की k-pop से जुड़ी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।